नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चालीस हजार सहिया को स्मार्टफोन व टैब देगी सरकार। ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों तक स्वास्थ्य योजनाएं पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली सहिया की जिम्मेदारी बढ़ेगी। राज्य सरकार इनके माध्यम से सुदूर क्षेत्रों में मरीजों को टेलीमेडिसिन के माध्यम से चिकित्सकों के परामर्श दिलाने से लेकर लोगों के स्वास्थ्य से संबंधित कई महत्वपूर्ण सुविधाएं ऑनलाइन पहुंचाएगी। इसके लिए राज्य में राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत कार्यरत चालीस हजार सहिया को स्मार्टफोन टैब देने की तैयारी है। राज्य सरकार ने पाँच वर्षों चालू वित्तीय वर्ष से लेकर वर्ष 2026-27 के लिए Jharkhand स्वास्थ्य प्रहरी परियोजना शुरू करने का निर्णय लिया है। इस परियोजना के तहत ऐप के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में कई प्रकार की स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाई जाएगी। इसके लिए सहिया ऐप विकसित किया जाएगा। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। राजधानी रांची में शनिवार को मेघ गर्जन के साथ रिमझिम बारिश हुई। इससे तापमान में गिरावट आई है और लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम केंद्र के अनुसार आज उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान मेघ गर्जन हो सकता है और वज्रपात की आशंका जाहिर की गई है। मौसम विभाग ने इसे लेकर चेतावनी भी जारी की है। येलो अलर्ट जारी कर मौसम खराब होने पर सुरक्षित स्थान पर रहने की अपील की गई है। बता दें 26 मई तक राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। Jharkhand के सीएम व शिबू सोरेन ने दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एवं राज्यसभा सांसद देशोम गुरु शिबू सोरेन ने Jharkhand आंदोलनकारी एवं पूर्व विधायक स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की तेरहवीं पुण्यतिथि पर नामकुम के लोवाडीह दुर्गा सोरेन चौक स्थित प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री ने कहा कि स्वर्गीय दुर्गा सोरेन पार्टी कार्यकर्ताओं एवं युवाओं के प्रेरणा स्रोत थे। उनकी कमी व्यक्तिगत स्तर पर एवं पार्टी में हमेशा खलेगी। मुख्यमंत्री से पहले स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की तीनों बेटियां राजश्री, जयश्री एवं विजयश्री कार्यक्रम स्थल पहुंची एवं अपने पिता को भी श्रद्धांजलि दी। वोटिंग के दौरान गड़बड़ी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई। Jharkhand पंचायत चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए पलामू पुलिस पूरी सक्रियता के साथ लगी हुई है। पुलिस की सक्रियता का ही नतीजा है कि द्वितीय चरण के मतदान के दौरान पलामू जिले के छतरपुर में गड़बड़ी फैलाने के मामले में पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार किया है और जिला परिषद सदस्य पद के प्रत्याशी अमित जायसवाल सहित बारह लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चार आरोपियों को जेल भेज दिया है।
घर गए बिना बिजली बिल बनाया तो ऊर्जा मित्र पर दर्ज होगी एफआईआर। उपभोक्ताओं के घर गए बिना ही बिजली बिल निकालने वाले ऊर्जा मित्रों पर Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड एफआईआर दर्ज कराएगी। ऊर्जा मुख्यालय की ओर से इससे संबंधित आदेश जारी किया गया है। दरअसल धनबाद समेत राज्य के अन्य एरिया बोर्ड में उपभोक्ताओं के घर गए बिना ऊर्जा मित्रों द्वारा बिजली बिल निकालने की शिकायत जेबीवीएनएल ने अफसरों को मिली है। इस मामले में बिलिंग एजेंसी को भी शो काज व पेनल्टी लगाने को कहा गया है। शिकायत की जांच में धनबाद बिजली बोर्ड में अस्सी से ज़्यादा ऐसे मामले सामने आए हैं, जहां लोगों के घर गए बिना ही ऊर्जा मित्र ने बिजली बिल जनरेट कर दिया है। Jharkhand में नहीं घटेगी पेट्रोल डीजल के दाम। केंद्र सरकार ने महंगाई के इस दौर में जनता को पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों से राहत दिलाने के लिए पेट्रोल में साढ़े नौ रुपया, डीजल में सात रुपया और उज्ज्वला योजना के तहत एलपीजी में दो सौ रुपये की कटौती करने का निर्णय लिया है। केंद्र सरकार ने तमाम राज्यों से भी अपेक्षा की है कि वे जनता को राहत दिलाने के लिए वैट की दरों में कुछ कमी करे, लेकिन Jharkhand सरकार की वैट की दरों में कटौती कर सीधे जनता को राहत दिलाने की फिलहाल कोई योजना नहीं है। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के कहा है कि Jharkhand में पहले से ही पेट्रोल सब्सिडी योजना प्रभावी है। इसके तहत दोपहिया वाहन रखने वाले राशन कार्ड धारियों को पच्चीस रुपये प्रति लीटर की सब्सिडी दी जा रही है। इधर भाजपा ने भी राज्य सरकार पर पेट्रोल डीजल की कटौती में दबाव बनाया है। अवैध खनन हुआ तो अफसरों पर होगी कार्रवाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि अवैध खनन किसी भी हाल में स्वीकार नहीं किया जाएगा। अधिकारियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार के अवैध खनन पर हर हाल में रोक लगनी चाहिए। डीसी एसपी से कहा है कि अवैध खनन में संलिप्त लोगों या माफिया के खिलाफ तत्काल सख्त कार्रवाई सुनिश्चित करें। अवैध माइनिंग रोकने के लिए प्रभावी मैकेनिज्म तैयार करें। कुछ खनन माफियाओं द्वारा जानबूझकर अवैध खनन को अंजाम दिया जा रहा है ताकि वर्तमान सरकार की छवि खराब की जा सके। पेट्रोल डीजल के दाम घटे तो कांग्रेस को लगी मिर्ची। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि चार राज्यों में चुनाव खत्म होने के बाद केंद्र सरकार ने 60 दिनों तक पेट्रोल डीजल में 10 से 15 रुपए और गैस सिलेंडर में तीन सौ नब्बे रुपये की बढ़ोतरी की और अब एक्साइज ड्यूटी को लेकर पेट्रोल में आठ रुपये तथा डीजल में छः रुपये के साथ साथ उज्ज्वला के लाभुकों के लिए सिलेंडर में दो सौ रुपये कम करके केंद्र सरकार अपना गाल बजा रही है। उन्होंने कहा है कि भाजपा लोगों को कब तक भ्रम जाल में फंसा कर रखेगी। यह व्यावसायिक माल में दिए जाने वाले छूट की तरह है, जिसमें कीमतों में बढ़ोतरी कर छूट दी जाती है और भोली भाली जनता लुट जाती है।
प्रोन्नति मिली तो Jharkhand को मिलेंगे बयालीस और आईएएस। Jharkhand में राज्य प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को आईएएस में प्रोन्नति मिली तो प्रदेश कोटे में बयालीस और आईएएस जुड़ जाएँगे। इसका कारण है कि पिछले तीन वर्षों की रिक्तियों को एक साथ जोड़कर कुल बयालीस अधिकारी प्रोन्नति का इंतजार कर रहे हैं। इससे संबंधित संचिका तैयार हो चुकी है और सूत्रों के अनुसार इस पर मुख्यमंत्री की सहमति का इंतजार किया जा रहा है। इसके बाद सूची केंद्र को भेजी जाएगी, जहां उच्च स्तरीय बैठक के बाद प्रोन्नति पर मुहर लगेगी। माइनिंग अफसर सत्यजीत ने खेला बड़ा खेल। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को खदान देने वाला रांची का पूर्व डीएमओ सत्यजीत संदेह के घेरे में है। अब इसकी इस्तीफा वापस लेने की एक चिट्ठी सामने आई है। बता दें, यह चिट्ठी ठीक उसी दिन लिखी गई है जिस दिन आईएएस पूजा सिंघल के देश भर के पाँच राज्यों के 25 ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय ईडी की ताबड़तोड़ छापेमारी हुई। ऐसे में हेमंत सोरेन को रांची के अनगढ़ा में खनन पट्टा का लीज आवंटित करने वाले रांची के पूर्व जिला खनन अधिकारी सत्यजीत का इस्तीफा संदेह के घेरे में है। छह माह के प्रशिक्षण से मिल रहा दो लाख बीस हजार का पैकेज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पहल पर शुरू हुई placement linked skill training programme का बेहतर परिणाम सामने आ रहा है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा एचसीएल के सहयोग से शुरू हुए इस प्रोग्राम के माध्यम से छह माह के प्रशिक्षण में युवाओं को एक लाख सत्तर हजार से दो लाख बीस हजार रुपये तक के पैकेज मिल रहा है। इस साल इस कार्यक्रम के तहत 1200 विद्यार्थियों के चयन का लक्ष्य रखा गया है, जिसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। हजारीबाग और चतरा में सर्वाधिक भाजपा समर्थक बने मुखिया। Jharkhand पंचायत चुनाव का दौर चल रहा है। चुनाव दलीय आधार पर नहीं हो रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर सभी दलों के नेता खेला कर रहे हैं। बता दें, चार चरणों में हो रहे इस चुनाव के दो चरण का मतदान हो चुका है। वहीं प्रथम चरण के मतदान का परिणाम भी सामने आ गया है। विजेताओं के दलीय प्रतिबद्धता का मूल्यांकन करने पर पता चलता है कि चतरा और हजारीबाग जिले में बड़ी संख्या में भाजपा समर्थकों ने इस चुनाव में जीत दर्ज की है। यह आकलन चुनाव पूर्व उनकी दलीय सक्रियता को देखकर की गई है। स्कूलों के रंग पर बीजेपी और जेएमएम में भिड़ंत। Jharkhand के सरकारी स्कूल नए रंग में रंगे जाएँगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश पर विभाग ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। इसके तहत सरकारी स्कूलों के भवनों का रंग सफ़ेद होगा, जबकि हरे रंग का बॉर्डर होगा। विभाग ने रंग रोगन में उपयोग किए जाने वाले पेंट के रंगों तथा उसके कोड का भी निर्धारण कर दिया है। जैसे एशियन पेंट में स्वान विंग कलर का उपयोग किया जाएगा। यदि बर्गर पेंट का उपयोग किया जाता है तो अंकोरा व्हाइट कलर का उपयोग किया जाएगा। स्कूलों के दरवाजे खिड़कियाँ गहरे हरे रंग में पेंट की जाएगी। बता दें कि अभी तक सरकारी स्कूलों को गुलाबी रंगों में रंग रोगन किया जा रहा था। विभाग ने शौचालयों के रंग का भी निर्धारण कर दिया है।
अंडर 15 कुश्ती टीम के गठन के लिए ट्रायल हुआ। Jharkhand अंडर 15 जूनियर बालक एवं बालिका कुश्ती टीम के गठन के लिए चयन प्रतियोगिता शनिवार को खेलगांव में आयोजित हुई। चयन ट्रायल में Jharkhand के विभिन्न जिलों से 110 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। ट्रायल का उद्घाटन Jharkhand राज्य कुश्ती संघ के कोषाध्यक्ष बबलू कुमार, सीनियर प्लेयर सह राष्ट्रीय कोच राजीव रंजन भीम ने किया। इस ट्रायल के आधार पर चुनी गई टीम राष्ट्रीय अंडर 15 कुश्ती प्रतियोगिता में भाग लेगी। dumka में ट्रेन से कटकर किशोरी समेत तीन की मौत। dumka रामपुर हॉट रेल मार्ग पर शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के बरमसिया के पास ट्रेन से कटकर तीन नाबालिगों की मौत हो गई। शनिवार की सुबह रेल पटरी पर तीनों का शव मिला है। मृतकों में अजय हेम्ब्रम और साइमन मरांडी शिकारीपाड़ा के शहरजोरी गांव के रहने वाले थे, जबकि तेरह वर्षीय किशोरी अल्बिना हेम्ब्रम शिकारीपाड़ा के दुर्गापुर गांव की थी। दुर्गा सोरेन सीएम होते तो Jharkhand की तस्वीर कुछ और होती। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधायक दिवंगत दुर्गा सोरेन की तेरहवीं पुण्यतिथि पर राजधानी Ranchi के लोवाडीह स्थित दुर्गा सोरेन चौक पर दुर्गा सोरेन सेना की ओर से पुष्पांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर संगठन के अध्यक्ष जयश्री सोरेन, कार्यकारी अध्यक्ष जयश्री सोरेन और विजयश्री सोरेन समेत अन्य पदाधिकारियों और सदस्यों ने माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। एफआईएच हॉकी प्रो लीग के लिए भारतीय टीम में Jharkhand के तीन खिलाड़ी। एक बार फिर हॉकी में Jharkhand का नाम गौरवान्वित हुआ है। बता दें, एफआईएच हॉकी प्रो लीग में Jharkhand के तीन खिलाड़ियों का चयन किया गया है। हॉकी इंडिया ने शनिवार को 24 सदस्यीय भारतीय महिला टीम की घोषणा कर दी है। इस टीम में Jharkhand की तीन खिलाड़ी निकी प्रधान, सलीमा टेटे और संगीता कुमारी भी शामिल हैं। इन तीनों खिलाड़ियों को हॉकी प्री लीग में स्पेन के खिलाफ शानदार प्रदर्शन का इनाम मिला है। एफआईएच हॉकी प्रो लीग का आयोजन बेल्जियम और नीदरलैंड में किया जाना है। Jharkhand में अवैध खनन हुआ तो अफसरों की खैर नहीं। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Ranchi के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिलों के उपायुक्तों एवं पुलिस अधीक्षकों के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि अवैध खनन किसी भी हाल में स्वीकार नहीं किया जाएगा। किसी भी प्रकार के अवैध खनन पर हर हाल में रोक लगनी चाहिए। अवैध खनन में संलिप्त लोगों या माफियाओं के खिलाफ तत्काल सख्त कार्रवाई सुनिश्चित करें। Jharkhand के 31 जगहों पर बनेगा बाईपास रोड। Jharkhand में 31 जगहों पर बाईपास सड़क का निर्माण किया जाएगा। इसमें कई छोटे और बड़े शहर शामिल हैं। कुछ प्रखंड मुख्यालय से भी बाईपास निकाला जाना है। कई बाईपास को स्वीकृति दे दी गई है, वहीं कुछ का एलाइनमेंट तय किया गया है, कुछ की प्रक्रिया चल रही है। नेशनल हाईवे के Jharkhand विंग के साथ National highway authority of India के माध्यम से बाईपास का निर्माण किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.